नमस्कार दोस्तों, मैं dr Lalit Kumar Gangele अपने इस चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, ये वीडियो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसमें हम ये चर्चा करने वाले हैं कि वो पांच चीजें, वो कौन सी पांच चीजें ऐसी हैं जो आपको एज ए डॉक्टर करना चाहिए अपनी HOMOEOPATHIC PRACTICE में। मतलब कहने का है कि अगर आप एज ए HOMOEOPATHIC practitioner कोई क्लिनिक चलाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो वो कौन सी ऐसी पांच चीजें हैं जिनको आप अगर प्रैक्टिस करेंगे अपनी प्रैक्टिस के अंदर, वो पांच एडाप्टेशन आप करेंगे तो आप लोग कहीं ना कहीं आपको आपकी प्रैक्टिस में, नंबर ऑफ ओपीडी में, नंबर ऑफ अर्न्ड इनकम के अंदर आपको फर्क दिखेगा। तो ये वीडियो इसी बारे में है, तो बिल्कुल straight forwardly let's get to the video. तो the first point, the first most important point जो आपको करना है अपनी क्लिनिक में एज ए डॉक्टर, वो ये है कि use the technology in your practice. ठीक है ना, आपको टेक्नोलॉजी को यूज करना है अपनी प्रैक्टिस में, क्योंकि जिसका मेन कारण है कि हमको एज अ होम्योपैथ जो मॉडर्न मेडिसिन है वो ऑलरेडी हमको एक प्रकार की हीन भावना से ये लोग देखते हैं, और जो एक स्टीरियोटाइप इमेज बन चुकी है एक होम्योपैथिक डॉक्टर की लोगों के नजरिए में और खासकर मॉडर्न मेडिसिन वालों के नजरिए में, वो ये है कि we are not technological updated, हम कोई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट नहीं है। वो तो कहीं ना कहीं तो मॉडर्न मेडिसिन वाले ये समझते हैं कि हम शायद कोई अलाइड सब्जेक्ट पढ़ते ही नहीं है, हम एनाटॉमी नहीं पढ़ते, हम फिजियोलॉजी, हम कुछ नहीं पढ़ते, हम सिर्फ कुछ होम्योपैथी के गिने चुने सब्जेक्ट पढ़ते हैं और वो सब्जेक्टों को पढ़ के हम प्रैक्टिस में आ जाते हैं। अब यहाँ पे मेन टेक्नोलॉजी का फंडा ये है, उसको यूज करने का जो फंडा है वो ये है कि आपको एज अ होम्योपैथ आपको लास्ट में प्रायोरिटी देता है आपका पेशेंट। कहने का मतलब जब उसकी क्रॉनिक प्रॉब्लम है, वो 1760 डॉक्टर से मिल चुका है, एलोपैथी का अपने शहर का बेस्ट से बेस्ट डॉक्टर को दिखा चुका है दोस्तों, तब कहीं जाके उसको एक ख्याल आता है कि यार अब तो सब खत्म हो गया, अब चलो होम्योपैथ के पास चलते हैं। और जब होम्योपैथ के पास आता है तो पहली चीज आप ये समझ लो कि आपके पास इसलिए नहीं आ रहा बहुत बड़े डॉक्टर हो, आप लास्ट ऑप्शन हो इसका, उसका उसके पास कोई और ऑप्शन बचा ही नहीं आपके पास आने के अलावा, इसलिए वो आपके पास आ रहा है। और हम एज ए घिसी पिटी प्रैक्टिस करके, हम लोग आज भी ऐसे मैं होम्योपैथों को जानता हूं जो रजिस्टर यूज करते हैं। सोचिए आप, एक रजिस्टर बही खाते वाला लाल रजिस्टर वो यूज करते हैं जिसके अंदर वो अपने पेशेंट का डाटा रखते हैं। आप लोग प्रिस्क्रिप्शन तो वैसे ही नहीं देते हो, उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं। तो आपका जो क्लिनिक का सेटअप है वो बिल्कुल ओल्ड स्टीरियोटाइप, एक ओल्ड बुजुर्ग ऐसे।
अस्सी साल के होम्योपैथों के जैसे आप लोग प्रैक्टिस कर रहे हो, पहली चीज। तो अगर आप अपनी प्रैक्टिस के अंदर टेक्नोलॉजिकल इन्वॉल्वमेंट करेंगे that would be more better for you. और वो कैसे करें उस पर मैंने कुछ अलग सेपरेट वीडियोस बने हैं, जैसे कि जो पेशेंट मैनेजमेंट सिस्टम है प्रैक्टो डॉट कॉम, उसके ऊपर मैंने वीडियो बना चुका है कि आपके क्लिनिक में आप कैसे टेक्नोलॉजी यूज कर सकते हो। कि आजकल सबके पास एटलीस्ट एक लैपटॉप होता है या फिर एक डेस्कटॉप होता है, उसको आप अपनी क्लिनिक में रखिए। आप कोई पेड पेशेंट मैनेजमेंट सिस्टम को यूज करिए, जैसे प्रैक्टो डॉट कॉम मैं यूज करता हूं, मैं उसका पेड क्लाइंट हूं, तो मेरा का पूरा का पूरा क्लिनिक का जो रिकॉर्ड होता है, जो पेशेंट का रिकॉर्ड है, मेरे पास रजिस्टर नहीं है। मतलब ये जो क्लिनिक मैं चला रहा हूं, जहां पे मैं अभी शूट कर रहा हूं, ये कंप्लीटली पेपरलेस काम है मेरा। मेरा पेशेंट मेरे को अपना नाम बताता है तो हमारा जो प्रैक्टो का सॉफ्टवेयर है वो ऑनलाइन चलता है, वो क्लाउड पे है। मेरे को ये भी डर नहीं है कि मेरा पीसी फॉर्मेट हुआ तो कहीं मेरे पेशेंट का डाटा सिंक ना हो जाए, मेरे को कोई टेंशन नहीं। मेरा एक आईडी है, पासवर्ड है, जैसे आप फेसबुक पे लॉग इन करते हो, मैं अपने प्रैक्टो के अकाउंट में लॉग इन करता हूं, और क्योंकि मैं एक क्लिनिक मेरे घर पे भी चलाता हूं तो मैं बस एक ही अकाउंट को एक्सेस करके मैं अपने घर के पेशेंट और क्लिनिक का पेशेंट का हिसाब एक जगह रख सकता हूं। मैंने एक वीडियो बनाया है कंप्लीट डायनामिक्स के ऊपर, जो कि एक ऑनलाइन डाउनलोडेबल फ्री रिपर्टराइजेशन का ब्राउजर एडिशन का सॉफ्टवेयर है, आप उसको यूज कर सकते हो। क्योंकि इंस्टेड ऑफ आप रिपर्टरी के पन्ने पलटो पेशेंट के सामने और पेशेंट के दिमाग में कीड़ा पैदा हो, क्योंकि पेशेंट नहीं जानता है होम्योपैथ कैसे काम करता है, वो एज ए होल एलोपैथी आपको कंसीडर करेगा कि आप एलोपैथ के पास वो गया था, उसने तो एक प्रिस्क्रिप्शन लिख दिया था, अरे यार डॉक्टर साहब तो मेरे सामने बैठ के पढ़ रहे हैं, मतलब डॉक्टर साहब को कुछ आता नहीं है, डॉक्टर साहब तो पेशेंट के सामने किताब खोल के बैठ गए। तो ऐसे कुछ ब्लेंडर्स होते हैं, कुछ ऐसे पेशेंट के दिमाग के माइंडसेट होते हैं। तो instead of doing this and instant of opening the repertory book in front of patient, अब ज्यादा बेटर है आप उसको अपना कंप्लीट डायनेमिक सॉफ्टवेयर को आप अपने लैपटॉप पे या डेस्कटॉप पे खोल लो। तो इस तरह से आप कुछ कर सकते हो instead of writing the manual prescription. अगर आप कोई भी PMS patient management system use करते हैं, जैसे मैं प्रैक्टो करता हूं, तो आपके पास एक प्रिंटर होना चाहिए कि जब पेशेंट प्रिस्क्रिप्शन जो मैं पेशेंट को देता हूं वो प्रिस्क्रिप्शन में अपने प्रैक्टो के इंटरफेस से प्रिंट करके प्रिंट आउट निकाल के देता हूं, तो that is my authentic and authorised prescription. तो आप समझ चुके हैं कि इस तरह से आपको टेक्नोलॉजी का यूज करना है इन योर प्रैक्टिस, ठीक है ना। अब हम दूसरे टॉपिक पे आते हैं कि stay updated with the homoeopathy and the allied subject. दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे मोटे तौर से देखा जाए तो ये पॉइंट का इंपॉर्टेंस बहुत है और कई लोगों के लिए बिल्कुल नहीं है। इस पॉइंट में मैं क्या बोल रहा हूं कि stay updated with the homoeopathy, कि भाई आप होम्योपैथी में अपडेट हो जाइए, क्योंकि अगर आप अब तक नहीं थे तो टाइम आ चुका है कि you have to get updated. और जो दूसरा पॉइंट है कि you have to also get updated with the clinical subject, जो कि होते हैं अलाइड सब्जेक्ट, जैसे कि anatomy, physiology, practice of medicine, pathology. उसका बहुत बड़ा कारण है दोस्तों कि आज से पांच चार साल पहले तक की जिनकी प्रैक्टिस धकी आ रही थी, ठीक है ना, बिल्कुल अंधों में काना राजा था, उनका काम चल गया। पर अगर आप आज पिछले एक साल में, दो साल में, या फिर आप आने वाले एक साल या दो साल में आपका बीएचएमएस कंप्लीट होने वाला है और आप एक न्यूली बिल्ट डॉक्टर थे या बनने वाले हो, तो दोस्तों बिना अपडेटेड आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते। उसका कारण है कि पिछले चार पांच साल के अंदर सोशल मीडिया, फेसबुक, व्हाट्सएप और उसके साथ साथ यूट्यूब के आने के कारण, गूगल के बहुत ज्यादा एग्जिस्टेंस में आने के कारण, दोस्तों आप मानेंगे नहीं, हमारा पेशेंट इतना अपडेटेड आता है, इतना अपडेटेड आता है कि इनफैक्ट मेरे पास कई पेशेंट आके they suggest me the homeopathic medicine. वो सजेस्ट करता है कि सर मैंने अपनी स्टडी करी थी तो मुझे ये बीमारी का डायग्नोसिस बना था, मेरे इन्वेस्टिगेशन में सोनोग्राफी में ये निकला था, मैंने इसकी पूरी स्टडी करी, मैंने इसके बारे में इसकी एनाटॉमी पर समझी, इसकी पैथोलॉजी समझी, इनफैक्ट मैंने होम्योपैथी स्टडी भी करी और उसके बाद I had I had came to this conclusion, मैंने ये कंक्लूड करके इतनी होम्योपैथिक मेडिसिन निकाली। तो मेरी स्टडी मैं आपको दे रहा हूं, मैं वो मेडिसिन आपको बता रहा हूं, हो सकता है आपके काम आ जाए। तो दोस्तों आप देख रहे हैं पिछले पांच साल के अंदर जमाना कहां से कहां आ गया। एक टाइम पे पेशेंट को कुछ पता नहीं होता था और सोचिए आज हमारे पास एज अ होम्योपैथ ऐसे पेशेंट आ रहे हैं जो अपनी पूरी बीमारी का पूरा आर एन डी करके आ रहे हैं। उनको क्या है, उनको ये क्यों हुआ, उनको ये पता है इसका पैथोफिजियोलॉजी क्या है, इसके होने का कारण क्या है। In fact they are doing the research on the homeopathic treatment of that problem. तो अगर आप अपडेटेड नहीं हैं तो वो जो है पेशेंट जब आपसे टेक्निकल लैंग्वेज में उसने अगर बात करना चालू कर दिया और अगर आप अपडेटेड नहीं हो तो मैं चैलेंज कर रहा हूं आप उसकी बातों का जवाब नहीं दे पाएंगे। और इसलिए आपका अपडेट होना in the field of homeopathy and in the field of allied subject is very necessary, क्योंकि अब आपका पेशेंट अनपढ़ गंवार और लेमैन की तरह आपके पास नहीं आ रहा है, वो पूरी स्टडी करके आ रहा है। इनफैक्ट वो होम्योपैथिक गाइडलाइन ऑफ ट्रीटमेंट की भी स्टडी करके आ रहा है, इसलिए ये जरूरी हो जाए। जो थर्ड पॉइंट है कि stay updated with the method of new investigation. जो आप जैसे कि देख रहे हैं कि जो इन्वेस्टिगेशन मेथड्स हैं वो इन्वेस्टिगेशन मेथड्स हर साल इवॉल्व होती आ रही हैं, हर साल हमको कुछ ऐसे नए इन्वेस्टिगेशंस देखने में आते हैं। अब दिक्कत यहाँ पे ये है कि we are the last line of defence of any patient, मतलब वो जब सब जगह दिखा लेता है, सब कुछ कर चुका होता है, तब अल्टीमेटली वो एक होम्योपैथ के पास आता है और फलस्वरूप होम्योपैथ को कोई भी इन्वेस्टिगेशन कराने की मेजर प्रपोर्शन केसेस में जरूरत इसलिए नहीं पड़ती क्योंकि वो ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशंस लेके आया इतनी मोटी फाइल। तो दोस्तों अगर आप उन इन्वेस्टिगेशन टेक्निक्स को पढ़ना नहीं जानते, वो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स को इंटरप्रिटेट करना नहीं जानते, उन इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स को क्लिनिकली उसको मॉडिफाई करके होम्योपैथिकली आप अगर उसका अप्लाइड यूज नहीं कर पाएंगे तो आपको अपनी प्रैक्टिस में रिजल्ट नहीं मिले। तो इसलिए क्योंकि इन्वेस्टिगेशन टेक्निक हर साल इवॉल्व हो रही हैं, हर साल एक नया इन्वेस्टिगेशन मार्केट में आता है और फ्रिक्वेंटली पेशेंट उसकी रिपोर्ट हमारे पास लेके आता है। That is why it became very necessary that you should update yourself with all those new investigation method as well, है ना। तो ये था तीसरा पॉइंट। अब जो दोस्तों जो चौथा पॉइंट है वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि stay updated with your setup, कि आपका जो भी क्लिनिक है, आप जहां पे भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, डजेंट मैटर कि वो एक स्लम एरिया है या वो एक मिडिल क्लास एरिया है या फिर lower middle class, middle middle class या अपर मिडिल क्लास एरिया है, या आप वाकई में हाई प्रोफाइल एरिया में प्रैक्टिस कर रहे हो, ये जितने भी मैंने एरिया के क्लास बनाए इन सब क्लासेस के अनुरूप, मतलब आप जैसे भी एरिया में प्रैक्टिस कर रहे हैं but your setup will be updated corresponding to that area. कहने का मतलब अगर आप बिल्कुल नए प्रैक्टिशनर हैं, आप स्लम से शुरुआत कर रहे हैं तो आपका काम चल जाएगा। देखो क्लिनिक के लिए कुछ भी नहीं चाहिए, हमको कुछ रैक्स चाहिए, हम लोहे के रैक भी रख सकते हो आप, जिसके अंदर आप अपनी मेडिसिन रखोगे, अपनी पूरी इन्वेंट्री रखोगे। आपको एक टेबल चाहिए, आपको एक चेयर चाहिए आपके खुद के लिए, आपको दो चेयर सामने चाहिए अपने पेशेंट के अटेंडेंट के लिए, और एक चेयर आपको चाहिए पेशेंट के लिए। तो देखिए ना, अब ये जो पांच चीजें हैं, ये पांचों चीजें कुछ सौ रुपये से, मतलब जैसे एक चेयर का एग्जाम्पल है तो वो एक चेयर मैं दो सौ रुपए की भी ला सकता हूं और वो एक चेयर बीस हजार की भी आ सकती है। आप मेरी बात समझ रहे हैं। तो आपको अपने सेटअप को, अपने नॉलेज, अपना एरिया और जो आप डिजर्व करते हो at the point of your life, उसके हिसाब से बिल्कुल अपडेटेड रहना है, ठीक है ना। मतलब जो जैसा भी, जैसे कि इनिशियली आपने प्रैक्टिस चालू करी तो ठीक है, आपका काम चलो दस पंद्रह हजार के सेटअप में काम हो गया, बट जिस तरह से यूट्यूब के अंदर ज्यादातर यूट्यूबर्स बोलते हैं ना कि यार मेरे को यूट्यूब से कमाई आई और मैंने इसी के अंदर इन्वेस्ट किया तो मेरा चैनल ग्रो करा। In the same manner initially आपको जैसे आपकी रोलिंग आती है, पेशेंट्स आते हैं, क्योंकि दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिएगा कि अगर आपका ठीक ठाक, मैं बहुत हाई एंड सेटअप की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप पूरा फर्नीचर गोदरेज इंटीरियो का या फिर आप पेपर फ्राई का टेबल यूज करो, मैं ये नहीं बोल रहा हूं, बट अच्छा सेटअप अगर है आपका, आपकी दुकान के हिसाब से, आपकी शॉप के हिसाब से आपका जो सेटअप है, अगर आपका अच्छा सेटअप है, आप अच्छे सेटअप में बैठे हो तो दोस्तों वो बहुत ज्यादा इंप्रेस करने में मदद करता है आपके पेशेंट, ठीक है ना। तो आपको अपने हिसाब से अपना एरिया देख के कि भाई ऐसा थोड़ी है कि मैं झुग्गियों में बैठा हूं मैं दो लाख का सेटअप डाल लूंगा, नहीं कर सकते, क्योंकि कोई मतलब नहीं है। क्योंकि जो, जो स्टैंडर्ड मेरे पास आ रहा है, जो स्टैंडर्ड ऑफ जेंट्री, जो मेरे पेशेंट का जो इकोनॉमिक स्टेटस है, मेरे को अपने पेशेंट के इकोनॉमिक स्टेटस के हिसाब से मेरे को अपने सेटअप में अपग्रेडेशन करना है। कहने का मतलब छोटी सी जगह आपने झुग्गी से क्लिनिक चालू करी स्लम एरिया से, क्योंकि इनिशियली स्लम एरिया से ही प्रैक्टिस स्टार्ट करनी चाहिए, वही आपको अच्छा डॉक्टर बनाता है। वहां पे आपने बिल्कुल लोअर एंड सेटअप रख लिया, फिर आप थोड़ा सा अपने एरिया के अंदर थोड़ी सी बड़े सेटअप में गए, जैसा मैंने किया कि मैंने स्लम से स्टार्ट किया तो बिल्कुल नॉमिनल सेटअप था। फिर जब मैं थोड़ी से उससे चार किलोमीटर दूर एक जगह पे आया जो थोड़ा सा बड़े लोगों का एरिया था, वहां पे मैंने अपने सेटअप को थोड़ा सा अपग्रेड करा कि भाई मैं अब उस सेटअप में नहीं बैठ सकता था जो मैं पहले स्लम में बैठता था। उसके बाद जब मैं इस वाले सेटअप में हूँ जहां पे अभी मैं शूट कर रहा हूँ, तो ये जो प्रीमाइसेस है ये मेरा खरीदा हुआ है, मेरा ओन। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल up to the mark setup को बनाया, बिल्कुल हाई एंड सेटअप को बनाया। तो कहने का मतलब upgradation of setup is very necessary, है ना। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको stay updated with the area as per your caliber and knowledge. आपको कभी भी ये मत सोचना कि अगर किसी एक एरिया के अंदर मैंने बैठा हूं मान लीजिए, और वहां पे, क्योंकि मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो झुग्गी बस्ती में, मतलब ये समझ लीजिए स्लम से वो लोग दस हजार रुपया दिन कमा। अब उस आदमी की पता है सबसे बड़ी गलती क्या होती है, वो ये सोचता है कि बस मैं तो यहाँ चल रहा है मेरा काम, मैं संतुष्ट हूँ, मेरा काम चलता रहेगा। आपको कभी भी ये नहीं सोचना है दोस्तों। आपका जैसे जैसे नॉलेज बढ़ेगा, आपका जैसे जैसे प्रैक्टिस के अंदर रुतबा बढ़ेगा, आपका जैसे जैसे कैलिबर बढ़ेगा, उसके हिसाब से दोस्तों you have to upgrade the area of your practice. ये बिल्कुल वैसा ही है कि मेरे को शुरू में नॉलेज नहीं था, मेरे गुरुजी ने मुझे बोला कि यार go to the slum area, वहां पे ज्यादा पेशेंट मिलेंगे, पैसे कम मिलेंगे पर नॉलेज खूब मिलेगा। वो नॉलेज मैंने गैदर करा, फिर मैंने अपना एरिया अपग्रेड करा, फिर मैं थोड़े से अच्छे हाई जेंट्री के एरिया में आया। वहां पे क्या हुआ, नंबर ऑफ पेशेंट कम हो गए क्योंकि मेरा पैसा बढ़ गया, मेरा टिकट साइज बढ़ गया, मेरा पर पेशेंट चार्जेस बढ़ गए। तो वहां पे मैंने कुछ समय प्रैक्टिस करा, फिर मेरे को लगा कि नहीं हाँ मैं रेडी हूँ थोड़ा सा और बड़े एरिया में जाने के लिए, तो फिर मैंने फिर से एरिया को अपग्रेड करा। अब मैं जहां पे बीएचईएल टाउनशिप है जो भोपाल में, उसका सबसे बड़ा कमर्शियल एरिया है, मैं वहां पे बैठ रहा हूं। और अब मेरे को यहाँ से मेरे को प्रोबेबली, क्योंकि मेरे पंद्रह साल हो चुके हैं, तो एक या दो साल के अंदर भोपाल का जो टॉप कमर्शियल लोकेशन है इस भोपाल के अंदर, मेरे को दो से तीन साल के अंदर वहां पे शिफ्ट करना है। तो कहने का मतलब है आपको अपग्रेड करना चाहिए आपका area of practice with the increasing calibre of your knowledge. तो दोस्तों ये थे वो पांच पॉइंट जिनके बारे में चर्चा करना जरूरी था, जो एज अ प्रैक्टिशनर अगर आप इनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रैक्टिस के अंदर लिटरली चार चांद लगेंगे, आपका नंबर ऑफ ओपीडी और आपका इनकम डेफिनेटली बढ़ने वाला है। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। समय निकाल करके चैनल से जुड़ने के लिए और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत आप सबका धन्यवाद। इस हफ्ते में आने वाले इवेंट और हर शनिवार को शाम को साढ़े चार बजे होने वाली लाइव स्ट्रीम में आप सबसे मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।